बच्चों, हम बारहवीं कक्षा गणित की पाठ्य पुस्तिका का अध्याय चार सारणिक पढ़ रहे हैं, जिसके अंतर्गत आज हम प्रश्नमाला 4.5 के प्रश्न इस भाग में हल करेंगे। तो देखिए, हमारा प्रश्न संख्या 12 कहता है, ए आपको एक मैट्रिक्स दिया है जो दो बाई दो का वर्ग मैट्रिक्स है। एक अनदर मैट्रिक्स बी है, वो भी दो कोटि का वर्ग मैट्रिक्स है, दो बाई दो ऑर्डर इसका है। ठीक है, ए बी का whole inverse equal to B inverse into A inverse होता है। इसे हमें यहाँ पर इन मैट्रिसेस की सहायता से सिद्ध करना है। सिद्ध करना है तो सबसे पहले ए इंटू बी प्राप्त कर लेते हैं बच्चों। ए इंटू बी प्राप्त करेंगे तो ए की वैल्यू देखिए थ्री सेवन टू फाइव आपको क्वेश्चन में गिवन है, मल्टीप्लाई में सिक्स एट सेवन नाइन दूसरा मैट्रिक्स बी है। प्रथम पंक्ति को सभी दोनों स्तंभों से गुणा करेंगे तो देखिए तीन गुणा छः आपका कितना हो जाता है, अट्ठारह हो जाता है। सात गुणा सात आपका हो जाता है फोर्टी नाइन एंड आप थ्री इंटू फिर आप करेंगे एट के साथ तो कितना हो जाएगा आपका पहली पंक्ति दूसरे स्तंभ से ट्वेंटी फोर यहाँ पर आ जाता है, और सेवन इंटू नाइन कितना हो जाता है आपका सिक्सटी थ्री हो जाता है बच्चों। आगे चलते हैं, दूसरी पंक्ति को दोनों स्तंभों से गुणा करेंगे तो प्रथम स्तंभ है छः सात से और दूसरा आठ नौ से, तो देखिए दो का छः से गुणा करेंगे बारह आ जाएगा, पाँच का सात से करेंगे पैंतीस आ जाएगा, ये जुड़ जाएंगे। फिर दूसरी पंक्ति को दूसरे स्तंभ से करेंगे, दो को आठ से करेंगे आपका सोलह हो जाएगा और पाँच को नौ से करेंगे पैंतालीस हो जाएगा बच्चों। तो बच्चों का जो ए बी मैट्रिक्स आता है ए इंटू बी, वो मैट्रिक्स आपके पास इस तरह से आता है। 18 प्लस फोर्टी नाइन सिक्सटी सेवन बच्चों का हो गया, 24 प्लस सिक्सटी थ्री आपका 87 हो गया बच्चों, 12 प्लस थर्टी फाइव आपका हो जाता है 47 और 16 प्लस फोर्टी फाइव आपका हो जाता है बच्चों 61। इस तरह से ए इंटू बी मैट्रिक्स आपने प्राप्त कर लिया। अब ए इंटू बी का हम सारणिक प्राप्त कर लेंगे बच्चों। ए इंटू बी के सारणिक का मान देखिएगा बच्चों कितना आएगा, 67 into sixty one, sixty seven into sixty one minus forty seven into eighty seven, forty seven into eighty seven. देखिए आप 67 को 61 से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये चार हज़ार सत्तासी वैल्यू बनेगी और माइनस यहाँ पर बनेगी चार हज़ार एट एंड नाइन, ये इक्वल टू वैल्यू आ जाएगी माइनस टू। तो आप देखते हैं कि ये जो ए बी का आपने सारणिक प्राप्त किया है इसकी वैल्यू आती है माइनस टू, जो नॉट इक्वल टू जीरो है, जीरो के इक्वल नहीं है। जीरो के इक्वल नहीं है तो ए और बी के गुणन से जो मैट्रिक्स मिला है आपको वो व्यतिक्रमणीय है, और व्यतिक्रमणीय है तो इसके इनवर्स का अस्तित्व हो जाता है, और इसके इनवर्स का अस्तित्व हो जाता है तो निकालने की विधि जानते हैं बच्चे फॉर्मूला कि ए बी का होल इनवर्स आप निकालेंगे, यानी कि इस मैट्रिक्स का होल इनवर्स आपको निकालना है, इनवर्स मैट्रिक्स इक्वल टू आपका क्या होता है वन अपॉन ए बी का सारणिक मल्टीप्लाई में एडजॉइंट ऑफ जिस मैट्रिक्स का भी इनवर्स निकालना है उसका एडजॉइंट। तो ये आपको फॉर्मूला आपका बनता है। तो एडजॉइंट ऑफ ए बी की वैल्यू प्राप्त कर लेते हैं ताकि अपन ए बी का होल इनवर्स प्राप्त कर सकें। ए बी के आपके हो एडजॉइंट की वैल्यू आप निकालना चाहते हैं एडजॉइंट ऑफ ए बी, तो हम कैसे निकालेंगे? देखिए पहले सह खंडों का मैट्रिक्स बनाएंगे बच्चों, और सह खंडों का जो मैट्रिक्स बनेगा उसका ट्रांसपोज कर देंगे तो एडजॉइंट ऑफ ए बी आ जाएगा। किसके सहखंडों का? ए बी के सहखंडों का। ठीक है, ए बी के प्रत्येक अवयव का एक सहखंड होगा, उपसारणिक निकालेंगे और सहखंड प्राप्त कर लेंगे। देखिए सिक्स जो ये सम स्थिति होती है अवयव की, ये विषम स्थिति, स्थिति सम और विषम होती है, पंक्ति और स्तंभ के योग पर डिपेंड करती हैं। ये पहली पंक्ति पहला स्तंभ है, एक और प्लस एक कितना हो जाता है दो, जो कि सम है, तो इसको सम स्थिति पे काउंट करेंगे हम। यहां पर देखिएगा पंक्ति तो पहली है 87 की, लेकिन स्तंभ दूसरा है, तो पंक्ति पहली है स्तंभ दूसरा है, तो एक प्लस दो तीन विषम संख्या आती है, तो इसकी स्थिति विषम है। विषम स्थिति में जो उपसारणिक मिलता है उसका चिन्ह बदलकर आप सहखंड प्राप्त कर लेते हैं, और सम स्थिति में उपसारणिक और सहखंड बराबर होते हैं। ये बातें हमारी पहले हो चुकी हैं। चलिए ठीक है, 67 का उपसारणिक हमें प्राप्त करना है, तो देखिए इसके स्तंभ और पंक्ति को छोड़ने से मिला 61, 61 उपसारणिक हुआ और उतना ही 61 ही क्या हो जाएगा बच्चों का सहखंड हो जाएगा। आगे बात करते हैं 87 का। देखिएगा पंक्ति और स्तंभ को छोड़ा तो मिला बच्चों को 47, 47 इसका उपसारणिक हुआ, लेकिन विषम स्थिति पे होने के कारण 47 का चिन्ह परिवर्तित करके माइनस फोर्टी सेवन यहां पर आ जाएगा बच्चों। आगे बात करें, देखिएगा यहां पर 47 की बात करें इस अवयव की, तो इसके स्तंभ और पंक्ति को छोड़ने से 87 मिलता है उपसारणिक, और चिन्ह परिवर्तित करके माइनस एट्टी सेवन इसका क्या हो जाता है सहखंड हो जाता है। 61 के सहखंड की बात करें, आपने पंक्ति छोड़ी स्तंभ छोड़ा, 67 आपको मिला उपसारणिक के रूप में, और 67 ही क्या हो जाएगा बच्चों यहां पर आपका सहखंड हो जाएगा, क्योंकि सम स्थिति पर यह अवयव है। आगे बात करें, ट्रांसपोज करें तो पहली पंक्ति को पहले स्तंभ में कन्वर्ट करेंगे तो 61 माइनस फोर्टी सेवन आपका हो जाता है। उसके बाद दूसरी पंक्ति को दूसरा स्तंभ बनाएंगे तो माइनस एट्टी सेवन और 67 आपका यहां पर हो जाता है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, अब आप कहेंगे कि ए बी का जो होल इनवर्स है उसकी वैल्यू देखिए आप ये लिख चुके हैं, ये ए इंटू बी के सारणिक का मान पहले ही आपने माइनस दो प्राप्त कर लिया है, तो वन अपॉन माइनस टू और फिर एडजॉइंट ऑफ ए बी जो आपने अभी निकाला 61 माइनस एट्टी सेवन माइनस फोर्टी सेवन और आपका 67, ये वैल्यू आपको मिल जाती है। आप माइनस से अंदर मल्टीप्लाई करना चाहें या इसको ऐसे ही छोड़ दें और समीकरण एक नाम दे दें। आपने एल एच एस निकाल लिया है, जो आपको समीकरण सिद्ध करनी थी उसका एल एच एस था ए बी का होल इनवर्स। अब निकालेंगे बी इनवर्स और ए इनवर्स। तो चलिए बी इनवर्स की बात करते हैं।
और ए इनवर्स की बात करते हैं तो मैट्रिक्स ए और बी हम देखते हैं हमारे पास क्या उपलब्ध होते हैं। एक स्लाइड और ले लेते हैं। देखिए यहाँ पर ए मैट्रिक्स कितना है, देखिएगा लेफ्ट साइड में देखते हैं, ए मैट्रिक्स है थ्री सेवन टू फाइव, तो आपका हो गया थ्री सेवन टू फाइव, ठीक है। बी मैट्रिक्स कितना है आपके पास, बी मैट्रिक्स क्वेश्चन में गिवन है सिक्स एट सेवन नाइन, आपने लिख दिया सिक्स एट सेवन नाइन। सबसे पहले इनके सारणिकों का मान प्राप्त करते हैं ताकि पता चले कि ये व्युत्क्रमणीय है या नहीं। देखते हैं ए के सारणिक का मान देखिए कितना आएगा, पांच को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे पंद्रह और सात दूना चौदह माइनस फोर्टीन इक्वल टू वन, जो नोट इक्वल टू जीरो है। नोट इक्वल टू जीरो है, इसका मतलब ए व्युत्क्रमणीय है। यहां पर देखिए दूसरी साइड में अपन बी का सारणिक का मान प्राप्त करते हैं, सिक्स इंटू नाइन आपका कितना हो जाएगा फिफ्टी फोर माइनस ये आपका हो जाएगा fifty six equal to minus two, जो नॉट इक्वल टू जीरो है। इसका मतलब बी भी व्युत्क्रमणीय है। अब बात करते हैं एडजॉइंट ऑफ ए की। एडजॉइंट ऑफ ए बच्चे प्राप्त करेंगे तो कैसे प्राप्त करेंगे, आप ये लीजिए मैट्रिक्स बना दीजिए किसका, सहखंडों का, और उसका ट्रांसपोज कर देंगे। इसी तरीके से इधर में बी का आप एडजॉइंट लें तो adjoint of B, adjoint of B equal to आपका किस तरह से आएगा, एक मैट्रिक्स ले लें जो सहखंडों का है और उसका ट्रांसपोज कर देंगे। देखिए यहां पर देखते हैं, अभी पीछे आपने बात की थी, ये तीन का सहखंड लिखना है, तीन की पंक्ति और स्तंभ को छोड़ें तो पांच मिलेगा और पांच ही क्या हो जाएगा आपका सहखंड हो जाएगा। फिर सात का सहखंड लेते हैं, देखिए ये छोड़ा पंक्ति स्तंभ छोड़ा, क्या मिला, दो मिला, चिन्ह परिवर्तित करके लिख दिया, ये सहखंड हो गया। यहाँ पर दो का देखिए आपने पंक्ति स्तंभ छोड़ा तो सात मिला और चिन्ह परिवर्तित करने से आपको सहखंड मिल गया। और यहाँ पर देखिए पांच का पंक्ति और स्तंभ छोड़ने से तीन मिला और तीन ही आपका क्या हो गया सहखंड। यहाँ पर भी देखते हैं छह का सहखंड देखिए पंक्ति स्तंभ छोड़ने से नाइन मिलता है, नाइन उपसारणिक ही सहखंड बन जाता है। आठ की बात करें तो पंक्ति और स्तंभ छोड़ा सेवन मिला, चिन्ह चेंज करके सहखंड बना दिया उपसारणिक का। यहाँ पर देखिए सात का पंक्ति स्तंभ छोड़ने से आठ मिलता है, माइनस आठ आपका सहखंड हो जाएगा, उपसारणिक आठ था। नौ का देखिएगा पंक्ति और स्तंभ छोड़ा तो छह मिला, छह का छह ही आपका क्या हो गया सहखंड हो गया। यहाँ पर adjoint of A, adjoint of A की वैल्यू देखिएगा आपकी बनती है ट्रांसपोज करने से, पहली पंक्ति को पहला स्तंभ बना दिया, दूसरी पंक्ति को इस दूसरा स्तंभ बना दिया, तो ये आपका एडजॉइंट ए आ गया। इसी प्रकार इस साइड में देखिए एडजॉइंट ऑफ बी की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं, कितनी हो जाएगी बच्चों, पहली पंक्ति को यानी कि नाइन माइनस सेवन स्तंभ बना दिया है प्रथम, दूसरी पंक्ति को दूसरा स्तंभ बना दिया है, ट्रांसपोज कर दिया है। ठीक है, आगे ए इनवर्स की बात करें तो ए इनवर्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, A inverse equal to one upon A का सारणिक, ए का सारणिक कितना था, एक ही था, तो एक का भाग लगाने से कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो एडजॉइंट ए ही ए इनवर्स हो जाएगा, यानी कि फाइव माइनस सेवन माइनस टू और थ्री।
यहाँ पर आप बी इनवर्स फाइंड आउट करना चाहते हैं, बी इनवर्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन अपॉन बी का सारणिक इंटू एडजॉइंट ऑफ बी। तो यहाँ पर वन अपॉन माइनस टू हो जाता है और बी का एडजॉइंट जो है आपने निकाल रखा है nine minus eight minus seven six, इस तरह से आपको मिलता है। अब बात करें B inverse into A inverse की, तो B inverse one upon minus two बाहर में मल्टीप्लाई कांस्टेंट वैल्यू है, मैट्रिक्स से मैट्रिक्स का गुणन करेंगे तो nine minus eight minus seven, पहले बी इनवर्स लिख दे रहे हैं और बाद में ए इनवर्स लिख देंगे five minus seven minus two and three. बात को आगे बढ़ाते हैं बच्चों, वैल्यू कितनी आएगी वन अपॉन माइनस टू और ये मैट्रिक्स आपका कितना बनेगा, पहली पंक्ति को पहले स्तंभ से गुणा करेंगे, नौ को पाँच से करेंगे आपको पैंतालीस मिलेगा, माइनस आठ को माइनस दो से करेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, आठ दूनी सोलह मिल जाएगा प्लस का। ठीक है, आगे बात करते हैं, पहली पंक्ति को दूसरे स्तंभ से करते हैं तो आपको यहाँ पर माइनस सिक्सटी थ्री मिलता है, नौ को सात से करेंगे तिरसठ और माइनस का चिन्ह, माइनस आठ को तीन से किया तो आपको माइनस का चौबीस मिल जाता है बच्चों। यहाँ पर देखिए दूसरी पंक्ति को पहले स्तंभ से करेंगे, माइनस सात को पाँच से करेंगे माइनस पैंतीस और छः को माइनस दो से माइनस बारह आपको मिलता है। यहाँ पर माइनस सात माइनस सात से होगा तो आपको फोर्टी नाइन मिल जाएगा और छः को तीन से करेंगे तो आपको प्लस का एटीन मिल जाएगा बच्चों। आगे बात करें वन अपॉन माइनस टू, यहाँ पर मैट्रिक्स क्या मिलेगा देखिएगा आप, फोर्टी फाइव प्लस सिक्सटीन आपका सिक्सटी वन हो जाएगा बच्चों, minus sixty three minus twenty four आपका हो जाएगा माइनस एटी सेवन और यहाँ पर माइनस आपका मिल जाएगा minus thirty five minus twelve plus करेंगे तो माइनस का फोर्टी सेवन मिल जाएगा। यहाँ पर फोर्टी नाइन प्लस एटीन करेंगे तो आपको हो जाएगा देखिएगा ये आपका सिक्सटी सेवन हो जाता है बच्चों। ये आप इक्वेशन टू बोल दीजिए, पीछे में आपने ये निकाला है आपने B inverse into A inverse और इक्वेशन नंबर फर्स्ट में आपने क्या निकाला था देखिएगा, इसको इक्वेशन फर्स्ट बोला था, इसमें ए बी का होल इनवर्स निकाला था। तो आप देख पा रहे हैं सेम वैल्यू आ रही है, सेम वैल्यू आ रही है तो आप कह देंगे कि समीकरण एक व दो से हम प्राप्त करते हैं ए बी का जो होल इनवर्स है B inverse into A inverse के बराबर प्राप्त होता है। इस प्रकार इस क्वेश्चन को आप कर देंगे स्टूडेंट्स। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, यदि ए एक मैट्रिक्स है, दो बाई दो का वर्ग मैट्रिक्स है आपको दिया गया है, है तो दर्शाइए कि A square minus five A plus seven I equal to O, O का मतलब आपका शून्य मैट्रिक्स, इसके सभी अवयव जीरो होंगे, समान कोटि का होगा, लेफ्ट साइड में जितनी कोटि का मैट्रिक्स बनेगा राइट साइड में शून्य मैट्रिक्स उतनी ही कोटि का बनेगा। ठीक है, सीध करते हैं, एल एच एस लेके चलेंगे, आर एच एस निकाल देंगे। ठीक है, ए स्क्वायर की बात आई तो पहले ए स्क्वायर को फाइंड आउट करते हैं। तो देखिएगा A square equal to A square equal to A Three one minus one two into three one minus one two, यानी कि ए को ए से मल्टीप्लाई करने से ए स्क्वायर बच्चों को प्राप्त हो जाता है। और बच्चों को फिर ये जो सिद्ध करते हैं इस इक्वेशन के माध्यम से ही ए इनवर्स को ज्ञात करना है। कैसे क्वेश्चन को कर सकते हैं देखिएगा, जब आप इसको गुणा करते हैं तो पहली पंक्ति पहला स्तंभ, पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ, यानी कि पंक्तियों का गुणन स्तंभों के साथ होगा। तो तीन का तीन से कितना आया नौ, और एक का माइनस एक से माइनस एक। फिर तीन का एक से करोगे तो कितना आया आपका तीन, और एक का दो से किया तो प्लस का दो। आप देखेंगे माइनस एक का तीन से माइनस तीन और दो का माइनस एक से माइनस दो। आगे चलें, माइनस एक का एक से आप करेंगे तो कितना आएगा आपका माइनस एक, और दो का दो से करेंगे तो आपका कितना बन जाएगा चार। तो आपने सभी पंक्तियों को स्तंभों से आगे गुणा करके ए स्क्वायर को प्राप्त कर लिया। तो जो ए स्क्वायर का वैल्यू है बच्चों का हो जाता है कैलकुलेशन के बाद नाइन माइनस वन एट हो जाएगा, थ्री प्लस टू फाइव हो जाएगा, यहाँ माइनस फाइव आ जाएगा और माइनस वन प्लस फोर ये थ्री हो जाएगा। ए स्क्वायर फाइंड आउट कर लिया। अब हम एल एच एस लेके चलते हैं, यानी कि वैल्यू निकालेंगे A square minus five A plus seven I की। ठीक है, ए स्क्वायर का वैल्यू आपने फाइंड आउट कर लिया eight five minus five three minus five A, A matrix आपको गिवन है थ्री वन माइनस वन टू, ये आपको क्वेश्चन में गिवन है, प्लस सेवन प्लस सेवन और आई, आई समान कोटि का, ए और ए स्क्वायर जिस कोटि के हैं उतनी ही कोटि का इकाई मैट्रिक्स है। तो बच्चे यहाँ पर लिख देंगे इकाई मैट्रिक्स दो कोटि का, यानी कि वन जीरो जीरो वन, ये वैल्यू आपकी रखी जाती है यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ाते हैं बात को। अब इन सबको संगत अवयवों को जोड़ देते हैं। देखिए ये आपका पहला अवयव आठ बनेगा, इस मैट्रिक्स में माइनस पाँच तीन से गुणा होगा तो यहाँ माइनस पंद्रह बनेगा, तो संगत अवयव यहाँ से माइनस पंद्रह बनेगा। सात एक से गुणा होगा तो प्लस का सात संगत अवयव बनेगा। अब इस अवयव के संगत जो भी हैं जुड़ जाएंगे। देखिएगा पाँच अपनी जगह लिख दिया, माइनस पाँच को अंदर एक से गुणा किया माइनस पाँच बना, तो संगत अवयव यहाँ से माइनस पाँच मिला, और आगे आपका सात का जीरो से गुणन हुआ और जीरो ही आ गया, तो अगला संगत अवयव जीरो बनेगा। फिर यहाँ पर देखते हैं, देखिएगा माइनस पाँच है, इसके संगत अवयव आगे देखिए माइनस पाँच माइनस एक से गुणा होगा प्लस पाँच हो जाएगा, और फिर सात जीरो से गुणा होगा जीरो हो जाएगा। आगे देखिएगा यहाँ पर तीन है और माइनस पाँच दो से गुणा होगा तो माइनस का दस बनेगा, और फिर सात एक से गुणा होगा संगत अवयव यहाँ पर सात बनेगा। आप देख पा रहे हैं बच्चों ये calculation eight minus fifteen plus seven cancel out होके जीरो हो जाएगा। यहाँ पे भी फाइव से फाइव कैंसिल आउट होके जीरो, ये भी जीरो, एंड ये थ्री एंड सेवन टेन और माइनस का टेन है तो हो गया जीरो। तो सामने आ गया आपका ओ। ओ का मतलब शून्य मैट्रिक्स, कितने कोटि का है, दो कोटि का शून्य मैट्रिक्स आपका आया है। तो आपने देखा A square minus five A plus seven I equal to आपका ओ मिल जाता है। तो जो इक्वेशन बच्चों को सिद्ध करने के लिए दी गई थी वो बच्चों ने सिद्ध कर दी। अब इसके माध्यम से हमें ए इनवर्स ज्ञात करना है। तो देखिएगा बच्चों क्या थ्योरी कहती है, आपने क्या इक्वेशन, तो इंप्लाइज दैट ऐसा करने से आपको मिला कि आपने बताया कि A square minus five A plus seven I equal to आपका ओ आ जाता है, ये सिद्ध कर चुके हैं। दोनों पक्षों में ए इनवर्स से मल्टीप्लाई कर देंगे तो दोनों पक्षों में ए समान ऑपरेशन करने से समीकरण के समीकरण पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो बच्चे कह देंगे कि A inverse into A square minus five A plus seven I equal to A inverse into आपका शून्य मैट्रिक्स। ध्यान देने वाली बात है, देखिए दो पक्ष होते हैं एक इक्वेशन के, एक एल एच एस एक आर एच एस। आपने लेफ्ट साइड में जो वैल्यूज थी उसके ए इनवर्स को लेफ्ट साइड में ही मल्टीप्लाई किया है, लेकिन राइट साइड में भी ओ था, ओ के भी ए इनवर्स को लेफ्ट साइड में ही मल्टीप्लाई किया है। ऐसा क्यों किया है बच्चों? क्योंकि मैट्रिक्स गुणन क्रम विनिमय नहीं होता है, कम्यूटेटिविटी उसके अंदर नहीं होती है, इसलिए हमने ऐसा किया है। तो ध्यान रखिएगा, अगर ए इनवर्स को लेफ्ट साइड में मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो आपके राइट साइड में भी लेफ्ट साइड में ही मल्टीप्लाई करना पड़ेगा जो भी वैल्यू है उसके। और आप ऐसा करते हैं कि किसी आ, किसी वैल्यू के राइट साइड में ए इनवर्स को मल्टीप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर राइट साइड में भी जाके ओ के राइट साइड से ही गुणा करना पड़ता है, क्योंकि क्रम विनिमयता का पालन नहीं होता है गुणन में। अगर आप इधर में कर देते और इसको ओ इंटू ए इनवर्स लिख देते तो ये रॉन्ग हो जाता बच्चों, ध्यान रखिएगा। उसके बाद आगे बात चल करते हैं, ए इनवर्स को अंदर में ले जाएंगे, गुणा करेंगे सभी से तो डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा। जो मैट्रिक्स गुणन है एडिशन पर और सब्सट्रैक्शन पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है, तो ये डिस्ट्रीब्यूट होगा गुणन, गुणन डिस्ट्रीब्यूट होगा तो ए इनवर्स मल्टीप्लाई होगा ए स्क्वायर से, तो इसमें से ए बाहर में आ जाएगा और ए के मैं बाहर में छोड़ दूंगा गुणा में, तो ये ए से ए मल्टीप्लाई होके A inverse into A square ही बनेगा। आगे देखिए माइनस फाइव कॉन्स्टेंट वैल्यू है, ये जो मैट्रिक्स है ए इनवर्स जाके मैट्रिक्स से ही इसका गुणन होगा, यानी कि ए इनवर्स इंटू ए ये होगा। यहां पर प्लस सेवन आपकी कांस्टेंट वैल्यू है बच्चों, ए इनवर्स आई से मल्टीप्लाई होगा तो ए इनवर्स इंटू आई आपका हो जाएगा। राइट साइड में कोई भी मैट्रिक्स शून्य मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई कर होता है तो जो सामने में रिजल्ट आता है वो शून्य मैट्रिक्स ही आ जाता है, इस कारण ओ ही यहाँ पर हो जाएगा। आगे बढ़ाएं बात को, ए इनवर्स इंटू ए, बच्चे कोई भी मैट्रिक्स अपने प्रतिलोम के साथ जब मल्टीप्लिकेशन लेता है तो आइडेंटिटी दे देता है, यानी कि आइडेंटिटी के रूप में इकाई मैट्रिक्स यानी कि आई को दे देता है। तो बच्चे कह देंगे यहां आई हो जाएगा और ए की जगह ए आ जाएगा, और आगे देखेंगे ये भी आई बन जाएगा, माइनस फाइव आई हो जाएगा। यहां पर प्लस सेवन, यहां पर ए इनवर्स आइडेंटिटी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई हो रहा है बच्चों, ध्यान देंगे जब भी किसी मैट्रिक्स चाहे ए इनवर्स हो चाहे बी हो, कोई भी मैट्रिक्स आई से मल्टीप्लाई होगा तो आई उस पर इफेक्ट नहीं डाल पाएगा, तभी तो वो आइडेंटिटी एलिमेंट है गुणन के लिए। तो A inverse into I equal to A inverse ही हो जाएगा, तो बच्चे इसको ए इनवर्स लिख देंगे और इक्वल टू आपका ओ। आगे बढ़ते हैं, यहां पर देखिएगा बच्चों, यहां पर आप कहेंगे कि I इंटू ए ए हो जाना चाहिए, क्यों? अभी आपने देखा आइडेंटिटी मैट्रिक्स ए से मल्टीप्लाई होगा तो ए पे कोई इफेक्ट नहीं डाल पाएगा, तो ए ही आ जाना चाहिए। माइनस फाइव आई और plus seven A inverse equal to आपका ओ। आपको निकालना है ए इनवर्स, तो इस वैल्यू को, इस टर्म को हम लेफ्ट साइड में रख लेंगे, बाकी की राइट साइड में ले जाएंगे। तो seven into A inverse equal to आपका हो जाएगा फाइव आई जाके उधर में प्लस में हो जाएगा और ए माइनस में हो जाएगा माइनस ए। तो सेवन ए इनवर्स की वैल्यू देखिएगा, सेवन ए इनवर्स की वैल्यू फाइव इंटू आई, समान कोटि का, समान कोटि का यानी कि दो कोटि का, यानी कि वन जीरो जीरो वन और माइनस ए, और ए की वैल्यू जो है आपको क्वेश्चन में गिवन है बच्चों, ए की वैल्यू आपके पास है three one minus one two, three one minus one two, तो आप लिख देंगे थ्री वन माइनस वन टू, ये मैट्रिक्स यहाँ लिख देंगे। उसके बाद देखिए सेवन ए इनवर्स की वैल्यू निकालेंगे, सेवन ए इनवर्स की वैल्यू निकालेंगे तो आएगी बच्चों के पास फाइव को अंदर मल्टीप्लाई कर दे या फाइव जीरो जीरो फाइव, और यहाँ पर माइनस को अंदर मल्टीप्लाई कर दे, बाहर प्लस छोड़ दे, minus three minus one one और ये माइनस टू, इस तरह से हो जाता है। आगे चलें, संगत अवयवों को जोड़ने के नियम से seven A inverse find out कर देंगे तो ये देखिएगा फाइव माइनस थ्री कितना हो जाएगा आपका टू आ जाएगा, और जीरो माइनस वन ये माइनस वन हो जाएगा, जीरो प्लस वन कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, फाइव माइनस टू कितना हो जाएगा आपका थ्री हो जाएगा। ये मैट्रिक्स आपको मिल जाता है। ए इनवर्स की वैल्यू देखिएगा, सेवन को डिवाइड कर दें तो ए इनवर्स इक्वल टू हो जाएगा one upon seven, given matrix two minus one one three आपने फाइंड आउट किया, इधर वैल्यू सेवन से डिवाइड कर दिया, two upon seven minus one upon seven और वन अपॉन सेवन और थ्री अपॉन सेवन आपको ये मैट्रिक्स मिलता है जो कि ए इनवर्स का वैल्यू है। इस तरह से बच्चे इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। अगला देखिएगा क्वेश्चन नंबर 14, देखिएगा एक आव्यूह ए दिया है, एक मैट्रिक्स है आपके पास, दो ऑर्डर का वर्ग मैट्रिक्स है टू बाई टू के लिए ए और बी का मान ज्ञात करना है यदि ऐसा हो तो। तो सबसे पहले इसमें क्या दिखाई दे रहा है, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर में फाइंड आउट करना पड़ेगा जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था। ए आपके पास उपलब्ध है, आई समान कोटि का क्या है, इकाई मैट्रिक्स है, और ओ क्या है आपका शून्य मैट्रिक्स है समान कोटि का। तो हम यहां बात करें ए स्क्वायर की तो सबसे पहले ए स्क्वायर फाइंड आउट करेंगे और इस समीकरण में वैल्यू रख देंगे। वैल्यू रखने के बाद स्मॉल ए और बी जो आपके पास वैल्यू, इनकी वैल्यूज हैं वो फाइंड आउट कर लेंगे। तो ए स्क्वायर की बात करूं मैं तो ए स्क्वायर का मतलब ए इंटू ए, ए की वैल्यू क्वेश्चन में से उठाई कितनी है three two one one multiply by three टू वन वन। देखिए पहली पंक्ति को पहले स्तंभ से गुणा करेंगे तो तीन का तीन से नौ और दो का एक से दो, नौ प्लस दो कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। अब पहली पंक्ति को दूसरे स्तंभ से गुणा करें तो तीन गुणा दो छह और दो गुणा एक आपका दो और छह और दो कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा बच्चों। आगे देखिए दूसरी पंक्ति को पहले स्तंभ से गुणा करें तो एक का तीन से तीन और एक का एक से आपका एक, तो तीन प्लस एक कितना हो गया चार, और यहां पर दो और एक गुणा एक एक, यानी कि दो प्लस एक कितना हो गया तीन। तो आपको ए स्क्वायर के रूप में यह मैट्रिक्स मिल गया बच्चों। आगे बात करते हैं प्रश्नानुसार। प्रश्नानुसार क्या कहा गया है, देखिए A square equal to A square plus A A plus B I equal to आपका शून्य मैट्रिक्स ओ हो जाता है। तो हम इसमें वैल्यूज पुट करते हैं। ए स्क्वायर की वैल्यू 11 8 4 3 ये मैट्रिक्स है, प्लस ए इंटू ए यानी कि ए मैट्रिक्स के रूप में आपके पास 3 2 1 1 गिवन है, plus B into I, I का मतलब 1 0 0 1 एक इकाई मैट्रिक्स है। समान कोटि का, देखिए ये दो बाई दो कोटि के वर्ग मैट्रिक्स हैं और इनका योग भी आ, क्या होगा, दो बाई दो का वर्ग मैट्रिक्स होगा, तो सामने जो शून्य मैट्रिक्स बनना है ओ, वो भी जीरो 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 होना चाहिए। अब आगे बात करें, देखिए इंप्लाइज दैट यहां पर आप सम, इसके संगत अवयवों को जोड़ते हैं। तो सबसे पहले ग्यारह, ग्यारह के संगत देखिए ए को तीन से गुणा करेंगे ये तीन ए बनेगा बच्चों। यहां पर फिर संगत अवयव बी को एक से गुणा करेंगे तो प्लस बी, सभी संगत अवयव लेफ्ट साइड में जोड़ दिए हैं। अब ये अवयव आठ जिसका जो पहली पंक्ति दूसरे स्तंभ का है तो बोला जाता है A one two, A one two यहां पर आठ है, ए वन टू की वैल्यू ए से दो को गुणा करके कितनी मिलेगी, टू ए मिलेगी, और बी जीरो से गुणा करके जीरो ही हो जाएगा तो प्लस जीरो ये हो जाएगा। यहाँ पर देखिए फोर जो है इसके संगत ए को एक से गुणा करोगे तो क्या मिलेगा, ए मिलेगा, और उसके बाद बात करें आगे तो बी को जीरो से गुणा करके जीरो ही मिलेगा। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर तीन अवयव लेता हूं, संगत अवयव बनेगा ए इंटू एक प्लस ए आ जाएगा, और यहां पर देखिएगा बी एक से गुणा होगा तो बी आ जाएगा, और बराबर समान कोटि का शून्य मैट्रिक्स रखा हुआ है। इसके बाद अगर ये मैट्रिक्स बराबर है तो आप कहेंगे कि संगत अवयव भी बराबर होने चाहिए। दो मैट्रिक्स बराबर होने का नियम क्या कहता है, उनके संगत अवयव बराबर हों। इसके संगत अवयव जीरो है, सभी के संगत जीरो दिखाई दे रहा है, तो आपके पास चार इक्वेशंस यहां से मिल सकती हैं। कौन कौन सी, यहाँ पर देखेंगे 11 plus three A plus B equal to zero एक इक्वेशन। दूसरी देखिए यहाँ पर eight plus two A equal to zero, ये दूसरी इक्वेशन। यहाँ पर देखिए four plus A equal to zero, ये तीसरी इक्वेशन। और यहाँ पर देखिए three plus A plus B equal to zero आपकी चौथी इक्वेशन। समीकरण तीन से बात करूं, समीकरण तीन से ए की वैल्यू माइनस चार हो जाती है बच्चों, और समीकरण चार से बात करूं तो समीकरण चार से b की वैल्यू कितनी हो जाएगी, a की वैल्यू रखेंगे माइनस चार तो लेफ्ट साइड में बनेगा माइनस एक प्लस बी और माइनस एक राइट साइड में जाएगा तो b की वैल्यू हो जाएगी वन। तो a और b की वैल्यू आपने इस प्रकार प्राप्त कर ली बच्चों। इस क्वेश्चन को इस प्रकार बच्चे कर सकते हैं। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। क्या कहता है, एक आव्यूह ए है जो तीन ऑर्डर का वर्ग मैट्रिक्स है, थ्री बाई थ्री कोटि का, ठीक है। दर्शाइए कि A cube minus six A square plus five A plus eleven I equal to O. तो बच्चे सबसे पहले ज्ञात कर लेंगे इसमें ए क्यूब और ए स्क्वायर और ए आपके पास अवेलेबल है, आई आपका इकाई मैट्रिक्स है, ओ आपका शून्य मैट्रिक्स है, तो दर्शा देंगे, एल एच एस लेके चलेंगे, आर एच एस सिद्ध कर देंगे। सबसे पहले ए स्क्वायर निकालते हैं। ए स्क्वायर का मतलब ए मैट्रिक्स का गुणन ए के साथ ही होगा, यानी कि one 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 two minus three, यहां पर two minus one three. Same matrix यहां पे गुणा कर देंगे, one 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 two minus three two minus one three. ये लीजिए, आगे बात को बढ़ाते हैं। ए स्क्वायर का वैल्यू कितना आएगा देखिएगा बच्चों। ए स्क्वायर का वैल्यू पहली पंक्ति को पहले स्तंभ से गुणा करेंगे तो एक गुणा एक एक, एक गुणा एक फिर एक जुड़ेगा और एक गुणा दो कितना दो जुड़ जाएगा। यहां पर देखिए एक गुणा एक एक, फिर प्लस दो माइनस एक, फिर एक माइनस तीन प्लस तीन। इस तरह से पहली पंक्ति को तीनों स्तंभों से गुणा करके ये एलिमेंट्स निकाल लिए। दूसरी पंक्ति को सभी स्तंभों से गुणा करेंगे तो दूसरी पंक्ति को पहले स्तंभ से करें तो एक गुणा एक एक हो जाएगा, दो गुणा एक फिर दो हो जाएगा, माइनस तीन गुणा दो माइनस छः हो जाएगा बच्चों, और ये माइनस छः हो गया है आपका। आगे चलते हैं, अब दूसरी पंक्ति को दूसरे स्तंभ से तो एक गुणा एक आपका एक हो गया, दो गुणा दो आपका चार हो गया, माइनस तीन गुणा माइनस एक प्लस का तीन हो गया। आगे बात करें दूसरी पंक्ति को तीसरे स्तंभ से एक गुणा एक एक हो गया, दो गुणा माइनस तीन आपका माइनस छः हो गया और माइनस तीन गुणा तीन आपका माइनस का नौ हो जाता है बच्चों। यहाँ पर अब तीसरी पंक्ति को सभी स्तंभों से गुणा करेंगे, दो गुणा एक दो और माइनस एक गुणा एक माइनस एक, तीन गुणा दो कितना हो गया छः हो गया, दो गुणा एक दो और माइनस एक गुणा दो माइनस दो और तीन गुणा माइनस एक माइनस तीन हो गया। उसके बाद दो गुणा एक दो और माइनस एक गुणा माइनस तीन प्लस तीन हो गया और फिर तीन का तीन से गुणन प्लस का नौ हो गया। इस तरह से ये मैट्रिक्स प्राप्त हो जाएगा। तो ए स्क्वायर का वैल्यू देखिएगा बच्चों कितना आएगा, A square one plus one plus two four हो जाएगा बच्चों का, one plus one plus two four हो जाएगा बच्चों का, और one plus two minus one आपका टू हो जाएगा, और यहाँ से थ्री से थ्री कट के वन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए one plus two three and minus six है तो माइनस थ्री आएगा। यहाँ पर four plus one plus three eight हो जाएगा, और यहाँ पर one minus six minus nine आपका माइनस फोर्टीन हो जाएगा। यहाँ पर two minus one plus six seven हो जाएगा, two minus two minus three minus three ही आ गया, two plus three plus nine fourteen हो गया। तो इस तरह से आपने ए स्क्वायर फाइंड आउट कर लिया। अब बारी आई ए क्यूब की। ए क्यूब को मैं लिख सकता हूं कि मैं ए को गुणा कर दूं बच्चों किससे, ए स्क्वायर से, तो ए क्यूब बन जाना चाहिए। ए की वैल्यू कितनी है हम ऊपर से ले लेंगे वन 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 टू, ये आपका माइनस थ्री और फिर टू माइनस वन थ्री, इस तरह से मल्टीप्लाई ए स्क्वायर आपने अभी निकाला है four two one and minus three eight minus fourteen, यहाँ पर seven minus three and fourteen, इस तरह से ये दोनों मैट्रिक्स मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो करते हैं ए क्यूब का वैल्यू देखिएगा बच्चों, ए क्यूब का वैल्यू पहली पंक्ति को सभी स्तंभों से गुणा करते हैं। देखिए वन को फोर से किया फोर, वन को माइनस थ्री से किया माइनस थ्री और वन को सेवन से किया प्लस सेवन। इसी प्रकार पहली पंक्ति को दूसरे स्तंभ और तीसरे स्तंभ से गुणा करते हैं तो आपका हो जाएगा two plus eight minus three one minus fourteen plus fourteen, इस तरह से। आगे देखिएगा दूसरी पंक्ति को सभी स्तंभों से गुणा करेंगे तो एक को चार से गुणा किया बच्चों का चार आ गया, दो का माइनस तीन से गुणन किया माइनस सिक्स आ गया, माइनस थ्री को सेवन से किया तो आपका माइनस ट्वेंटी वन आ गया। इसके बाद दूसरी पंक्ति को दूसरे स्तंभ से करेंगे तो एक गुणा दो दो, दो गुणा आठ कितना हो जाएगा सोलह, और माइनस तीन माइनस तीन से होगा तो प्लस का नौ हो जाएगा बच्चों का। यहाँ पर देखिएगा वन का वन से वन हो जाएगा, टू का माइनस फोर्टीन से आपका माइनस ट्वेंटी एट हो जाएगा बच्चों, और माइनस थ्री का माइनस फोर्टीन से माइनस फोर्टी टू हो जाएगा। आगे बात करें तीसरी पंक्ति को सभी स्तंभों से गुणा करते हैं तो दो का चार से कितना हो जाएगा आठ हो जाएगा बच्चों, माइनस एक का माइनस तीन से प्लस तीन हो जाएगा, और उसके बाद तीन का सात से कितना हो जाएगा इक्कीस हो जाएगा, प्लस ट्वेंटी वन हो जाएगा। आगे बात करें दो का दो से गुणा किए करेंगे चार, माइनस एक का आठ से माइनस आठ और तीन का माइनस तीन से माइनस का नौ। उसके बाद दो का एक से दो, माइनस एक का माइनस चौदह से प्लस फोर्टीन हो जाएगा और तीन का चौदह से प्लस फोर्टी टू हो जाएगा। इस तरह से आप इस गुणन को कर लेते हैं। तो वैल्यूज़ क्या क्या बनती हैं देखिएगा ए क्यूब की बच्चों, कैलकुलेशन के बाद जो वैल्यूज़ इसमें अवयवों की बनी वो देखिए। यहाँ पर four minus three one plus seven eight बन जाता है, यहाँ पर टू प्लस एट टेन और माइनस थ्री सेवन बन जाता है, यहाँ पर फोर्टीन से फोर्टीन कटकर वन आ जाता है। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर सिक्स और फोर कैंसिल आउट होके माइनस टू और minus twenty one minus twenty three हो जाता है। यहाँ पर सिक्सटीन प्लस नाइन आपका twenty five plus two twenty seven हो गया। यहाँ पर देखिए माइनस ट्वेंटी एट और फोर्टी टू आपका ये हुआ सेवेंटी माइनस का और ये वन है जो प्लस का है तो माइनस सिक्सटी नाइन आपको यहाँ मिल जाता है बच्चों। यहाँ पर देखिएगा twenty one plus eight twenty nine plus three thirty two हो गया। यहाँ पर एट नाइन और फोर कैलकुलेशन के बाद यहाँ बना माइनस फोर और माइनस फोर और माइनस नाइन माइनस आपका थर्टीन हो गया है। यहाँ पर फोर्टीन और फोर्टी टू आपका हो गया fifty six plus two fifty eight बन गया। चलिए आपके पास ए क्यूब ये वैल्यूज आ जाती हैं। अब आपने ए क्यूब निकाला, ए स्क्वायर आपने ऊपर निकाला। अब आप इक्वेशन में एल एच एस में, एल एच एस जो आपको दी गई है, गिवन है, उसमें इन मानों को प्रतिस्थापित कर देंगे और एल एच एस को लेकर चलेंगे, आर एच एस शून्य मैट्रिक्स आकर हम सिद्ध कर देंगे। तो देखिए आगे मैंने लिख दिए हैं A cube minus six A square plus five A plus eleven I, ये वैल्यूज आपको इस एल एच एस को लेकर चलना था। एल एच एस में वैल्यूज रखी ए क्यूब की, तो ए क्यूब देखिए eight seven one minus twenty three twenty seven minus sixty nine thirty two minus thirteen fifty eight, ये आपका ए क्यूब हो गया। अब minus six minus six into A square, ये आपका ए स्क्वायर मैंने गुणा कर दिया। उसके बाद देखिएगा प्लस फाइव इंटू ए, ये आपका ए मैट्रिक्स लिख दिया। और यहाँ पर आई का मतलब इकाई मैट्रिक्स, तो इकाई मैट्रिक्स आप जानते हैं बच्चों ये होता है 11 से गुणा करके रख दिया। अब क्या करेंगे, माइनस छः को अंदर गुणा करेंगे, जैसे माइनस छः को चार से किया तो कितना बन गया, माइनस चौबीस बन गया। इसी तरह सभी अवयवों से माइनस छः को अंदर गुणा कर देंगे तो बाहर ये प्लस का साइन आ जाएगा। यहाँ पर फाइव को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे सभी एलिमेंट से, ऐसे ही इलेवन को भी अंदर मल्टीप्लाई करेंगे। तो मैंने यहाँ पर देखिए लिख के रखे हैं, आपने माइनस सिक्स को अंदर सभी अवयवों से मल्टीप्लाई किया तो ये मैट्रिक्स आपको मिल जाता है। यहाँ पर फाइव मल्टीप्लाई किया सभी अवयवों से तो ये मैट्रिक्स मिल गया। और आइडेंटिटी मैट्रिक्स आई को, इकाई मैट्रिक्स को 11 से गुणा किया तो ये मैट्रिक्स मिल गया। संगत अवयव जोड़ने का नियम जानते हैं आप कि मैट्रिक्स का योग कैसे संगत अवयवों के योग के द्वारा प्राप्त किया जाता है। तो 8 का संगत माइनस चौबीस और फिर 5 और फिर 11, ये आपने जोड़ दिए, 8 माइनस चौबीस प्लस पाँच प्लस ग्यारह। इसी प्रकार 7 का संगत देखिए, 7 का संगत माइनस बारह, फिर 5, फिर 0, ये आपने जोड़ दिए हैं। इसी प्रकार 1 का संगत अवयव माइनस छः, पाँच और जीरो आपने यहाँ जोड़ दिए। फिर माइनस तेईस का संगत अट्ठारह और फिर उसके बाद पाँच और उसके बाद जीरो आपने इधर में ये जोड़ के रखे हैं।
इसके बाद देखिएगा 27 का संगत, इसी तरह संगत अवयवों को जोड़ने से आपको ये प्राप्त होता है। देखते हैं कैलकुलेशन ये जोड़ने के बाद कितनी आती है। आप देखते हैं बच्चों, यहाँ पर ये मैट्रिक्स मैं बना देता हूँ। Eight minus twenty four plus five plus eleven, देखो ग्यारह और पाँच कितने हुए सोलह, और सोलह और आठ कितने चौबीस, प्लस के माइनस चौबीस का है जीरो हो गया। यहाँ पर देखिए सात और पाँच बारह और माइनस का बारह तो जीरो हो गया। यहाँ पर देखिए एक और पाँच छः और माइनस का छः उपलब्ध है तो कैंसिल आउट होके जीरो हो गया। यहाँ पर देखिए अट्ठारह और पाँच तेईस प्लस का और माइनस तेईस अवेलेबल है तो जीरो हो गया। यहाँ पर देखिएगा दस और सत्ताईस सैंतीस, सैंतीस और ग्यारह अड़तालीस प्लस के अड़तालीस माइनस के अड़तालीस से कैंसिल आउट हुए तो जीरो हो गया। यहाँ पर देखिएगा माइनस सिक्सटी नाइन और माइनस फिफ्टीन जुड़ेंगे तो माइनस एट्टी फोर हुए और प्लस का एट्टी फोर उपलब्ध है इसलिए ये जीरो हो गया। उसके बाद यहाँ भी देखिए थर्टी टू और टेन आपके फोर्टी टू प्लस के माइनस फोर्टी टू है तो जीरो हो जाता है। यहाँ पर एटीन और माइनस थर्टीन माइनस फाइव कितने माइनस एटीन, कैलकुलेशन के बाद जीरो आ गया। यहाँ पर देखिएगा fifty eight plus fifteen plus eleven कितना एट्टी फोर और माइनस एट्टी फोर है तो ये जीरो हो गया, तो सामने ओ आ गया। आपने सिद्ध कर दिया, जो एल एच एस भाग लेके चले थे उनको सोल्व करने के बाद आपको ओ यानी कि शून्य मैट्रिक्स मिल जाता है, तो ये इक्वेशन सिद्ध हो गई। इक्वेशन क्या थी मैं बता देता हूं आपको। आपकी इक्वेशन थी A cube minus six A square plus five A plus eleven I equal to शून्य मैट्रिक्स ओ। ये आपकी पा-, पास इक्वेशन थी जिसको आपने अभी अभी सिद्ध किया है। सिद्ध करने के बाद आपको ए इनवर्स फाइंड आउट करना है इस इक्वेशन से। अभी आपने पीछे एक क्वेश्चन किया था, उसी तरह से इसको कर देंगे। ए इनवर्स से ऑपरेशन करवा देंगे गुणन का दोनों तरफ। दोनों तरफ ए इनवर्स का करवाएंगे तो देखिए A inverse into A cube minus six A square plus five A plus eleven I equal to आपका हो जाता है ए इनवर्स इंटू शून्य मैट्रिक्स ओ। आगे बात करते हैं, ए इनवर्स अंदर गुणा होगा तो ए इनवर्स के साथ ए क्यूब में से एक ए ले लेते हैं और इन दोनों को साथ लेते हैं। क्यों? साचर्यता का पालन करता है मैट्रिक्स गुणन, लेकिन क्रम विनिमेयता का पालन नहीं करता। तो यहां से ये हो जाता है माइनस सिक्स आपका बाहर कांस्टेंट वैल्यू है। ए इनवर्स इस ए स्क्वायर में से एक ए ले लेंगे यहाँ पर और इनका मल्टीप्लिकेशन करा देंगे, एक ए बाहर में बच जाएगा। उसके बाद देखिए प्लस फाइव ले लेंगे और plus five A inverse into A हो जाएगा। अब देखिएगा बच्चों, ए इनवर्स को यहां मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका प्लस इलेवन बाहर आ जाएगा और ए इनवर्स आई से मल्टीप्लाई होगा, और सामने आपका ए इनवर्स जब ओ से मल्टीप्लाई होगा, शून्य मैट्रिक्स से कोई मैट्रिक्स मल्टीप्लाई होता है तो आपको शून्य मैट्रिक्स ओ ही मिल जाता है। Implies that यहां पर आगे क्या मिलता है, कोई भी मैट्रिक्स, कोई भी मैट्रिक्स अपने प्रतिलोम से गुणन करता है तो आइडेंटिटी देता है, और गुणन के लिए आइडेंटिटी मैट्रिक्स आपका इकाई मैट्रिक्स होता है, तो आपका ये आई बन जाता है आई इंटू ए स्क्वायर। यहाँ पर minus six A inverse into A, I यहाँ पर भी हो जाएगा और इंटू में ए लिखा हुआ है, plus five A inverse into A आपका क्या हो जाता है, आई हो जाता है, प्लस इलेवन इंटू ए इनवर्स हो जाता है। क्यों? क्योंकि कोई भी मैट्रिक्स से अगर आइडेंटिटी मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन करता है तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स गुणन के दौरान उस मैट्रिक्स पे कोई इफेक्ट नहीं डालता, इसीलिए वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स कहलाता है। ये परिभाषा से होता है। तो आप कहेंगे ए इनवर्स एक मैट्रिक्स है और आई के साथ मल्टीप्लिकेशन लेगा तो ए इनवर्स ही आ जाएगा, और सामने बच्चे देखेंगे ये ओ आपका आ जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये ए स्क्वायर क्या था, अभी आपने निकाला था मैट्रिक्स था, और ए स्क्वायर अगर मैट्रिक्स है और आई से मल्टीप्लाई हो रहा है तो ए स्क्वायर ही दे देगा, क्योंकि आई तो ए स्क्वायर पे कोई इफेक्ट डालेगा नहीं गुणन के दौरान। उसके बाद सिक्स, सिक्स माइनस सिक्स और आई इंटू ए, ए हो जाएगा, और plus five I plus eleven A inverse equal to O. देखिए इलेवन ए इनवर्स को अपन लेफ्ट साइड में रख लेंगे, बाकी की वैल्यूज राइट साइड में ले जाएंगे, तभी तो अपन ए इनवर्स फाइंड आउट कर पाएंगे। तो देखिए किस तरह से कर सकते हैं बच्चे, आप लिखेंगे eleven A inverse equal to आपका ए स्क्वायर उधर में जाएगा माइनस का हो जाएगा, ये सिक्स ए प्लस का हो जाएगा तो प्लस का लिख देते हैं और माइनस ए स्क्वायर लिख देते हैं, और उसके बाद फाइव आई उधर जाएगा तो माइनस फाइव आई लिख देते हैं। तो इलेवन ए इनवर्स की वैल्यू जो है आपको मिलती है six A minus A square minus five I. आगे बात करते हैं बच्चों, इलेवन ए इनवर्स का वैल्यू निकालते हैं, ए की वैल्यू लिखते हैं। ए की वैल्यू कितनी थी क्वेश्चन में आप देखिएगा, क्वेश्चन में आप देखेंगे पीछे तो ए की वैल्यू आपके पास one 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 और फिर one two minus three, one two minus three और फिर देखते हैं two minus one three, third पंक्ति है ये टू माइनस वन थ्री, ये आपकी ए की होगी। माइनस ए स्क्वायर की वैल्यू भी ले लेते हैं, पीछे से देखिएगा ए स्क्वायर की वैल्यू यहां पर ये लिखी हुई है four two one four two one. आगे देखिए अगली पंक्ति minus three eight minus fourteen, minus three eight minus fourteen और seven minus three fourteen, seven minus three fourteen. ये आपने किसकी लिख दी, ए स्क्वायर की वैल्यू लिख दी। अब यहां पर देखिए माइनस फाइव आई, आई समान कोटि का इकाई matrix one zero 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 one zero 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 one आपका ये हो जाता है। अब आगे बात करें तो देखिएगा, बात को आगे बढ़ाएं तो आपका क्या होता है, Eleven A inverse equal to, देखिए संगत अवयवों को जोड़ते हैं यहाँ पर, तो ये देखिए सिक्स वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो सिक्स हो जाएगा, ठीक है। इस अवयव, ये अवयव बना सिक्स, क्योंकि सिक्स बाहर में है, ये जाके गुणा होगा, ठीक है। यहाँ से माइनस फोर से मल्टीप्लाई होके माइनस फोर संगत अवयव मिलेगा। यहाँ पर माइनस फाइव वन से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस फाइव आपको संगत अवयव मिलेगा। आगे बात करते हैं, ये वन सिक्स से मल्टीप्लाई होगा, यहाँ सिक्स हो जाएगा बच्चों का। सिक्स के बाद यहाँ पर माइनस अंदर जाएगा तो माइनस टू संगत अवयव बनेगा इसका, और माइनस फाइव जीरो से मल्टीप्लाई होके जीरो ही हो जाएगा इस तरह से। अब देखिए सिक्स वन से मल्टीप्लाई होगा तो ये एलिमेंट सिक्स बनेगा आपका, और उसके बाद माइनस यहाँ लगेगा तो माइनस वन संगत अवयव यहाँ से मिलेगा आपको, और माइनस फाइव जीरो से मल्टीप्लाई होके जीरो आपका संगत अवयव बनेगा। अब बात करें आगे तो देखिए सिक्स वन से मल्टीप्लाई होके यहाँ पर सिक्स दे देगा, फिर उसके बाद माइनस माइनस थ्री से मल्टीप्लाई होके प्लस थ्री आपका संगत अवयव बन जाएगा, और माइनस फाइव जीरो से मल्टीप्लाई होके आपका जीरो ही यहाँ पर संगत अवयव बनेगा तीसरे मैट्रिक्स से, यहाँ तीसरी टर्म से, ठीक है। उसके बाद सिक्स देखिए टू से मल्टीप्लाई होगा तो ये ट्वेल्व आ जाएगा, माइनस एट से मल्टीप्लाई होगा माइनस एट आ जाएगा, और उसके बाद यहाँ माइनस फाइव वन से मल्टीप्लाई होके माइनस फाइव दे देगा संगत अवयव। आगे देखिए छः माइनस तीन से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस अट्ठारह यहाँ बन जाने वाला है, माइनस माइनस चौदह से प्लस फोर्टीन यहाँ पर हो जाने वाला है, और फिर फाइव माइनस फाइव जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो ये संगत अवयव यहाँ जीरो ही बन जाएगा। आगे देखते हैं सिक्स टू से मल्टीप्लाई होगा ट्वेल्व हो जाएगा बच्चों का, और ट्वेल्व हो जाएगा, यहाँ पे माइनस से सेवन मल्टीप्लाई होके माइनस सेवन संगत अवयव बनेगा, और माइनस पाँच जीरो से गुणा होके जीरो ही संगत अवयव बनेगा। आगे देखिएगा माइनस वन छः से गुणा होगा तो माइनस छः आएगा, और माइनस माइनस यहाँ प्लस तीन आपका संगत अवयव बनेगा, और माइनस पाँच जीरो से गुणा होके जीरो संगत अवयव बनेगा। उसके बाद छः तीन से गुणा होगा यहाँ अठारह आएगा, और माइनस माइनस चौदह से गुण माइनस चौदह यहाँ पर संगत अवयव बनेगा, और यहाँ पर माइनस पाँच बन जाएगा इस तरह से। आगे बात बढ़ाते हैं, इलेवन ए इनवर्स का वैल्यू कितना आता है देखिएगा, कैलकुलेशन करते हैं, सिक्स माइनस फोर टू और माइनस फाइव माइनस थ्री आ जाता है, सिक्स माइनस टू फोर हो जाता है, सिक्स माइनस वन फाइव हो जाता है, यहाँ पर सिक्स प्लस थ्री नाइन हो जाता है, यहाँ पर ट्वेल्व माइनस एट फोर और फोर माइनस फाइव माइनस वन हो जाता है बच्चों का, minus eighteen plus fourteen minus four बच्चों का हो जाएगा, ट्वेल्व माइनस सेवन आपका फाइव आएगा, यहाँ पर माइनस सिक्स और प्लस थ्री माइनस थ्री हो जाएगा, एटीन माइनस फोर्टीन प्लस का फोर और माइनस फाइव तो माइनस वन आ जाएगा। तो इस तरह से आपकी ये वैल्यूज यहाँ पर आ जाती हैं बच्चों। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, ए इनवर्स के लिए हम 11 से डिवाइड कर देंगे किसको, पूरे मैट्रिक्स को, minus three four five nine minus one और माइनस फोर, यहाँ पर five minus three minus one. Eleven से मल्टीप्लाई करके देखिए ए इनवर्स कितना फाइंड आउट होगा आपका, ए इनवर्स इक्वल टू बनेगा माइनस थ्री अपॉन इलेवन, ये four upon eleven, five upon eleven, nine upon eleven और माइनस वन अपॉन इलेवन, और इसके बाद माइनस फोर अपॉन इलेवन और फाइव अपॉन इलेवन यहाँ पे ये एलिमेंट बनेगा और ये माइनस थ्री अपॉन इलेवन बन जाएगा और ये माइनस वन अपॉन इलेवन बन जाएगा। तो ये आपका जो मैट्रिक्स मिला बच्चों, ये आपका ए इनवर्स है जो आपने फाइंड आउट किया। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 में देखेंगे हम कि एक ए मैट्रिक्स गिवन है आपको जो तीन बाई तीन का आपका वर्ग मैट्रिक्स है। उसके बाद A cube minus six A square plus nine A minus four I equal to O आपको संतुष्ट करवानी है और फिर ए इनवर्स ज्ञात करना है। बच्चों ये क्वेश्चन में ए में सिर्फ वैल्यू चेंज है एलिमेंट्स की, बाकी बिल्कुल वैसा का वैसा है जो आपने अभी 15 क्वेश्चन किया था। तो इसको बच्चे खुद करने का प्रयास करेंगे उसी तरीके से। अगला देखिएगा, अगला क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि ए थ्री बाई थ्री का कोटि का वर्ग आव्यूह है तो एडजॉइंट ए का सारणिक का मान ज्ञात कीजिए। देखिए बच्चों, आपको पता है कि adjoint of A, adjoint of A के सारणिक का मान यदि ए, ए क्या हो, एन कोटि का आपका वर्ग मैट्रिक्स हो, तो हो जाता है ए के सारणिक की पावर एन माइनस वन, और यहां अगर थ्री दे दें तो थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर होगा। ये क्यों आता है? देखिए किसी भी मैट्रिक्स ए को, वो एन कोटि का मैट्रिक्स है, मान लीजिए कि ए एन कोटि का मैट्रिक्स है, जब एडजॉइंट ऑफ ए से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपकी जो वैल्यू आती है वो आती है ए के, ए का सारणिक इंटू आई, ये, और आई भी क्या है, समान कोटि का यानी एन कोटि का होगा, क्योंकि ए भी क्या है, एन कोटि का वर्ग मैट्रिक्स है, तो ये इकाई मैट्रिक्स है एन कोटि का। अब होता क्या है, जब अपन दोनों तरफ सारणिक का दो मैट्रिक्स, अब ये मैट्रिक्स जो भी है इस मैट्रिक्स के बराबर है, ये बात सत्य है। अब ये सत्य है तो इस बात को हम आगे बढ़ाएं तो हम कहेंगे कि दो मैट्रिक्स बराबर हैं तो उनके सारणिक भी बराबर होंगे। तो मैं कह सकता हूं कि A into adjoint of A का जो सारणिक है बच्चों, वो ए के सारणिक इंटू आई के सारणिक के बराबर होना चाहिए। अब मैं यहां पर आगे बात को बढ़ाऊं तो देखिए क्या आता है। अब मेरी थ्योरी यहां पर क्या कहती है, k इंटू ए का सारणिक, ये n कोटि का है तो k जो है n पंक्तियों में गुणा होगा, क्योंकि यहां पर अंदर मैट्रिक्स है और मैट्रिक्स से k एक वैल्यू मल्टीप्लाई हो रही है, तो k प्रत्येक अवयव से गुणा हो जाएगा, प्रत्येक अवयव से मतलब प्रत्येक पंक्ति में चला गया।
लेकिन सारणिक से बाहर जब के आएगा तो प्रत्येक पंक्ति से के कॉमन लिया जा सकता है। तो कितनी पंक्तियां हैं इसके अंदर? इसके अंदर n पंक्तियां हैं, तो के के ऊपर पावर n लग जाती है और फिर सारणिक बच जाता है ए एन का। ये थ्योरी आपने पढ़ी है। दूसरी थ्योरी, ए और बी दो मैट्रिक्स हैं और इनका संयुक्त रूप से सारणिक लिया जाए तो ये जो वैल्यू है ए के सारणिक इंटू बी के सारणिक के बराबर आती है। ये बात भी ध्यान रखिएगा। ये आपके गुण धर्म हैं बच्चों, आपको जो कि पढ़ाए गए हैं। तो यहाँ पर बात करिए करेंगे तो मैं यहाँ पर कहना चाहता हूँ कि ये ए मैट्रिक्स है, ये एडजॉइंट ए मैट्रिक्स है। तो इस गुण धर्म से यहाँ पर हो जाएगा ए का सारणिक इंटू एडजॉइंट ऑफ ए का सारणिक, और ए यहाँ पर कितने कोटि का है, मान लो एन कोटि का नहीं, हम तीन कोटि का ले रहे हैं तो ये भी एन का नहीं होगा, तीन का हो जाएगा। और एन का लेंगे तो अपन देखिए किस तरह से इसको करते हैं। तो यहाँ अगर एन कोटि का लेकर चल रहे हैं तब तो ए का सारणिक कांस्टेंट की तरह बिहेव करेगा और बाहर जो पावर लगेगी इसके ऊपर एन लग जाएगी, जैसा कि आपने यहाँ पर देखा अगर एन कोटि का है तो। लेकिन क्वेश्चन में थ्री कोटि का दिया हुआ है, उस पर भी बात कर लेंगे। अब मैं बात करूं, ये जो I N है ये एन कोटि का इकाई मैट्रिक्स है। इकाई मैट्रिक्स का सारणिक हमेशा एक होता है, चाहे वो कितनी ही कोटि का क्यों ना हो। तो यहां पर बात करें ए का सारणिक एडजॉइंट ऑफ ए का सारणिक बराबर ए के सारणिक की होल पावर एन, और ये हो गया वन। तो यहां से बात करें तो एडजॉइंट ऑफ ए का सारणिक बराबर ए का सारणिक की पावर एन माइनस वन, क्योंकि ये नीचे जगह के उधर भाग में जाएगा तो एक पावर कम हो जाएगी। तो यहां पर मैं बात करना चाहता हूं, ये इस तरह से आपको मिला है, इस तरह से आपको मिला है। और अब यहां पर तीन रखेंगे, तीन कोटि का मानेंगे तो पावर तीन से एक कम, यानी कि ए के सारणिक का वर्ग हो जाएगी। तो आंसर कौन सा आ जाएगा, बी आ जाएगा बच्चों। अगला देखिएगा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, यदि ए कोटि दो का व्युत्क्रमणीय आव्यूह है या व्युत्क्रमीय आव्यूह है तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स किसके बराबर है। तो मैं यहां कहना चाहता हूं बच्चों, कोई भी मैट्रिक्स अपने इनवर्स के साथ जब मल्टीप्लिकेशन का ऑपरेशन करता है तो क्या देता है बच्चों, आइडेंटिटी देता है, ये आप जानते हैं। अच्छा, अभी अभी आपने देखा था ये दोनों वैल्यूज इक्वल है और लेफ्ट साइड में भी एक मैट्रिक्स बनेगा और राइट साइड में भी एक मैट्रिक्स है जो कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स है। तो दो मैट्रिक्स अगर बराबर हैं तो उनके सारणिक भी बराबर होंगे। तो मैं यहां से कह सकता हूं कि ए इंटू ए इनवर्स का जो सारणिक होगा वो किसके बराबर होगा, आई के सारणिक के बराबर। अभी आपने पिछले क्वेश्चन में देखा था कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स का सारणिक कितना होता है, एक होता है। और पिछले क्वेश्चन में यह भी देखा था कि दो मैट्रिक्स के गुणन का सारणिक लिया जाए तो उनके अलग अलग सारणिकों के गुणनफल के बराबर आता है। इसका मतलब ये ए सारणिक इंटू ए इनवर्स के सारणिक के बराबर यहां से वैल्यू वन हो जाती है। तो आप देखते हैं कि आप क्या ज्ञात करना चाहते हैं, डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स। ये क्या है, determinant of A inverse equal to क्या आया, वन अपॉन ए का डिटर्मिनेंट। तो इस बात को मैं यहां पर लिख सकता हूं बच्चों, कैसे, ऐसे, ये ए इनवर्स है, मतलब ये डिटर्मिनेंट है ए इनवर्स का, तो D E T determinant of A inverse इसको मैं लिख सकता हूं वन अपॉन ए का सारणिक, ए का सारणिक है ये, ए का सारणिक है तो आप क्या लिख सकते हैं, आप डिटर्मिनेंट ऑफ आप ए इसको लिख सकते हैं। तो आपका राइट आंसर कौन सा हो जाता है बच्चों, ये बी आपका राइट ऑप्शन हो जाता है। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, धन्यवाद।